आज एक नया दिन है और ट्रेनिंग की शुरुआत मौनिंग पीटी से होगी कश्मीर की धूप में पसीना बहाते हुए ये नौजवान अपने ट्रेनर की देखरें हमें तयार हो रहे हैं इनकी ट्रेनिंग का आखरी हिस्वा जल्द इनके सामने आने वाला है काफी ज्यादा मैंद कर रहे थे काफी ज्यादा एंज़ी ड्रे Nether हो रही थी और हमसे अलग अलग ड्रिल्स करवायी जा रही थी हमसे जो एक्सेसाइज़ करवाई जा रहे थी, उनसे हम सब बहुत ठक गए थे, ये अब तक का सबसे मुश्किल सेशन था पीटी करने में बहुत मज़ा आता है, दर्द भी होता है, और उसके बाद जब करनल सरीन है तो उन्होंने हमें ब्रीफिंग दी तो तुमारी ट्रेणिंग का पहला पार्ट इंस्पायर था स्पेशल फोर्सस से, दूसरा पार्ट एनसजी से और तीसरा पार्ट अब ट्रेणिंग का चौथा पार्ट शुरू होगा अब अगले अर्टालीस घंदों में हमारे बारहानों जवानों को अब तक मिली ट्रेणिंग में पर्खा जाएगा सबसे पहले मेमरी स्ट्रेस टेस्ट, इसके बाद प्रिसिशिन फायर एक्सराइज, और आखिर में टीम एंडूरंस रन होगा निले, तनुष्री, मानव, रोहित, सोनु, हमान्शु, रेटीम, बाकी सब लोग, ब्लू टीम, येस सर्, हमान्शु, रेटीम, टीम लीडर, येस सर् पनलवी, येस सर्, टीम लीडर, येस सर्, टीम लीडर आगे आए, ये क्लिप बोर्ट लीजिए, हमें कॉंस्टिटूशन का प्रियांबल याद करने को कहा था, और हमें ये करने के लिए सिर्फ दस मिनिट दिये गए थे, मैं तुमसे कभी भी इसे सुनाने के लिए बोल सक प्रियांबल, भर्त ये समविधान का परिचै देता है, इसकी बरहपंतियां हमारे समविधान का सार बता दी है तस मिनट बाद हमसे वो जो पेज था जिसमें प्रियांबल था वो ले लिया गया और उसके बाद हमें जो हमारा अगला टास्क था वो बताया वो पेड़ दिख रहा है महाँ पर यह सर वो जो सबसे अलग खड़ा है हर ट्रेनी को साथ डिगरी की चड़ाई चड़ कर उस पेड़ तक पहुचना है वो भी अठारा किलो वजन के साथ वहाँ पहुचकर पूरी टीम को कैम्प कमांडर के सामने प्रियांबल को बिना कोई गलती किये दोहराना है हमारी टीम का प्लान यही था कि हम थोड़ा जिगजग करके चलेंगे क्योंकि इससे हमें मॉमिन्टम अच्छा मिलेगा और हम लॉंग स्टेप्स की जगा शॉट स्टेप्स लेंगे पल्लवी ने हमें तीन बड़ी पैज में डिवाइड करने की स्ट्राटीजी बनाई पहले पैर में सनी और आशीश लीड कर रहे थे दूसरे में सुनील और बल्लवी थे और तीसरे नंबर पर रिशब और मैं चारो शाबाश अपनी पीट पर इतना वजन डालकर डाइम करना आसान नहीं होता है क्योंकि ग्राविटी की वज़े से एफट बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता है अच्छी बात ये थी कि हम छे लोग थे जिन में से चार विल्कुल फिजिकली फिट थे तो हिमान्शु और तनुश्री को हमें एस टीम थोड़ा सपोर्ट करना पड़ा जो हमाई टीम में थी तनुश्री तो उनकी वेसे कहीं नहीं हमाई टीम टूटरी थी मुझे लगता है अगर तनुश्री ने थोड़ा और एफ़र्ट लगाया होता तो शायद टास्क अच्छे से हो सकता था उपर जाते जाते फर्स टाइम में तो वी वर लाइक की नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा बट सम्हाव हमने कम्प्लीट किया कि बैठने को किसने बोला चलो खड़ ओजाओ और इसिप्रिन मे रहाओ तुम सबको प्रेम्ब याद है एग ठीक है मुझे पूरा प्रेम्ब सुनाओ यद्य ओओवर्ड और करेक्ट इतना काफी है, मुझे और नहीं सुनना है एक और चांस देता हूं, नीचे जाओ और प्रियांबल को अच्छी तरह रिवाइज कर जल्दी तलुश्री, जल्दी उस टाइम जैसी हम लोग उपर पहुँचे तो हमारी हालत बहुत जादा खराब थी हम लोग यही सोच रहे थे कि हमें बस यहां तक पहुचना है और फिर हमारा टास्क खत्म हो जाएगा इवांचू, मैं तुम्हें दो आप्शन देता हूं या तो सब साथ में सुनाओ, या फिर पार्ट्स में सुनाओ पर प्रियांबल पॉफेक्ट होना चाहिए हमने डिसाइड किया कि हम लोग पार्ट्स में सुनाओंगे और हमारे जितने भी मेंबर्स थे सभी थोड़ा-थोड़ा करके सुनाओंगे तो यह को अ, झाल उन्चाच्चण अ रपारा जाड़ा भीमिश एस्टैजीर्जीर्स की शारह5 के सुवष्टटीयर। अन जूवर। यह जूजिए जर्दीन्फे जर्दीन्फ' कि जल सुवर्नाओ, कि यह टिर्साइड एंज सेजिए पहला पेरग्राफ मैं सुनाओंगी उसके बाद बाकी लोग सुनाएंगे हिमान्शुर ने सबको लाइन्स अलोट कर दी थी तो इस बार कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेमरी टेस्ट का एक मकसद है और वो यह है कि जब आप इतनी चड़ाई करके ठख जाते हैं तब भी आपको सारी जरूरी चीजें बारीकी से याद रहनी चाहिए और ये फील्ड में हमेशा काम आता है और ट्रेनीज के लिए इसे सीखना बहुत जरूरी है मैं सुनाती हूं सर ओके सुनाओ वी थे पीपल अफ इंडिया हाविं सॉलम्ली रिजॉल्व तो इंडिया इंटो आ सौवरेंड सोशलिस्ट सेकुलर देमोक्राटिक रिपब्लिक मल्लवी ने प्रियम्बल सुनाया और उसने अल्मोस्ट सही सुनाया था ओके तुम सबको भी याद हो गया ये सर्फ पेड का चकर लगाओ नीचे जाओ टास्क वहां कंप्लीट होगा ये सर्फ दूसरी बार में ब्लू टीम का एटेम्ट अल्मोस्ट परफेक्ट था इस बार सब अपना बैक कैरी कर रहे थे इसलिए उन्हें चढ़ने में भी कम वक्त लगा रेड टीम में तनुश्री को चढ़ने में थोड़ी परिशानी हो रही थी टीम ने एक दूसरे को बैक देने का सही फैसला नी है साथ ही उन्होंने ये भी डिसाइड किया कि कौन कब कितना लोट कैरी करेगा इस बार मैंने वर्ट तो वर्ट करनल सर को अपना पार्ट सोना दिया सामाजिक, आर्थिक, आइनिटिक विबर्टी ओफ थार्ट्स, एक्स्प्रेशिन, बिलीव, फेथ, और वर्शुम वापस जाने को तैयार? येस सर् चक्कर लगा और जाओ तो हमें फाइनली ऐसा लग रहा था कि चलो यार हो गया अब फिर नहीं आना पड़ेगा रेड टीम ने इस बार भी आल्मोस्ट सही सुनाया पर कुछ वर्ट गलत थे इसलिए इस बार भी मैंने उन्हें यहां से वापस भेज दिया जहां तक प्रियंबल याद रखने की बात है तो ब्रू टीम रेड टीम से कहीं जादा बहतर थे